हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल Amita Steno में। ये जो dictation है सत्तर वर्ड पर मिनट का steno dictation है। बताना चाहूँगी कि ये आपके स्पीड के लिए काफ़ी मददगार साबित होंगे अगर आप एक ही dictation को बार बार लिखेंगे। अगर आप steno के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप किसी भी राज्य से हो तो आप वहाँ जॉब अलर्ट पे जा कर के steno के लिए फॉर्म भर सकते हैं। साथ ही मैं बताना चाहूँगी कि अगर आपको कोई और भी क्वेरी करनी हो तो इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। हमारा बेल आइकन दबा लेंगे नीचे में दिया हुआ, उससे आपको हर एक video का नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहेगा। video को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। सब्सक्राइब करने में कोई चार्ज नहीं लगते हैं, तो प्लीज़ video को सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर करें। चलिए शुरू करती हूँ, थ्री तक काउंट करूँगी। वन टू थ्री स्टार्ट। महोदय, बच्चे किसी भी देश के भविष्य होते हैं, यह यथार्थ सत्य है और सदियों से इस ओर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता पर बल दिया गया है। जन्म से लेकर बच्चों के स्वास्थ्य, रहन सहन और उनकी शिक्षा को लेकर उनके माता पिता का चिंतित होना स्वाभाविक है, लेकिन तेज़ी से अपनी जड़ें जमा रहे भौतिकवाद ने हर छोटे बड़े समाज के सामने ऐसे कई सवाल सवालें खड़े कर दिए हैं कि बच्चों की किस तरह उनका हक दिलाया जाए जिससे वे आगे चलकर मजबूती और आत्मविश्वास के साथ समाज के सजग प्रहरी बन सके। पिछले कुछ दशकों से बच्चों के भविष्य को लेकर उपजी चिंताओं ने वैज्ञानिकों और मनोवैज्ञानिकों को शोध और अनुसंधान के लिए बाध्य किया है। नित नई नई समस्याओं ने माता पिता को दुविधा में डाल दिया है। एक और जहाँ जीवन यापन के लिए महिलाएँ भी पुरुषों की तरह कमर कसकर घर की चार दीवारी से बाहर निकल रही है, वहीं इसके कारण सदियों से चली आ रही सामाजिक संरचना गड़बड़ाने लगी है। आजीविका कमाने और अधिक सुख वैभव की चाहत ने हर दंपति को जीवन शैली बदलने पर मजबूर कर दिया है। समाज में हो रहे इस बदलाव के कारण बच्चे सबसे ज़्यादा उपेक्षित होने लगे हैं। अब तक की तमाम रिपोर्टों के मुताबिक यह स्पष्ट है कि अगर बच्चों के प्रति माता-पिता की उदासीनता इसी प्रकार बढ़ती रहती तो आने वाला वक्त तमाम परेशानियों के कारण जटिलता भरा हो जाएगा। बच्चों के सार्वजनिक विकास के लिए जो सबसे पहली समस्या सामने आती है वह है उसका स्वास्थ्य। पैराग्राफ माता पिता अपने बच्चों के स्वास्थ्य को लेकर चिंतित रहते हैं। अपने स्वास्थ्य के अनुसार वह कम से कम बच्चों के खाने पीने में कोई कसर बाकी नहीं रहने देना चाहते। इस प्रयास में अक्सर यही देखा गया है कि माता पिता खाने पीने के मामले में बच्चों पर मनोवैज्ञानिक दबाव रखने में लगे रहते हैं। उनकी कोशिश यही रहती है कि उनका बच्चा हमेशा खाता पीता रहे और फिर यह होता है कि बच्चे के खाने पीने का कोई समय निर्धारित नहीं हो पाता और उनकी आदतें बिगड़ जाती है।
असमय खाने पीने के कारण कई प्रकार की समस्याएं पैदा होती है। इन बच्चों में मोटापा होना प्रमुख है। अगर आंकड़ों पर नज़र डालें तो पता चलता है कि विकसित देशों में ख़ास तौर से बच्चों का मोटापा चिंता का विषय बनता जा रहा है। पिछले पाँच दशकों से ख़ास तौर से अमेरिका में मोटापे के शिकार बच्चों की संख्या दुगनी हो गई है। कुल मिलाकर छः से सत्रह वर्ष की उम्र के ऐसे अमेरिकी बच्चों की संख्या लगभग सैंतालीस लाख थी। यही नहीं, इस उम्र के मोटापे के शिकार बच्चों का कुल औसत दस दशमलव नौ प्रतिशत था। ऐसे बच्चों की प्रतिशत औसत की तुलना में दो गुना से अधिक थी। तो फ्रेंड, ये था सत्तर वर्ड पर मिनट का steno dictation. उम्मीद करती हूँ आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। video को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करेंगे। मिलती हूँ नेक्स्ट नए video में, तब तक के लिए धन्यवाद।